क्या आप किसी पड़ोसी की मदद करना चाते हैं या किसी दोस्त को खाने पर ले जाना चाते हैं नेख खाईशात हालात को नहीं बदलते लेकिन उन पर अमल करने से बहुत बड़ा फर्क पैदा होता है मेरे ख्याल में हम नेख खाईशात तक रुक जाते हैं पर खुदा फर्माबरदारी चाहता है आज हम लुद्फ उठाएं रोजमर्रा के जिन्दीगी का में आपको सिखाएंगे खुदा के फर्मान मानने की एहमियत क्या होती है तो देखते रहिए ये जानकर की नेक अमल क्या है और फिर उसे टालना एक बड़ी एहम काना चीज है जानता है क्यूँ? आपका बीज तब तक बोया नहीं जाता जब तक मिटी मिटी में नहीं मिलता उसे पूरिया मारख देने से आप भूखे मरेंगे ये जानना की नेक अमल क्या है पूरिया भर टमाटर के बीज लेकर कहेत का सामना करने जैसा है हाला कि खेट तो बाहर है पर बीजों को पूड़िया में रखे रहना और बाहर जाकर उनको नहीं बोना और फिर शिकायत करना कि आप भूके हैं जब आप ये जानकर कि नेक अमल क्या है उसे नहीं करते तब खुदा वाकरी में आपके लिए कुछ नहीं करेगा और ना तो किसी और के लिए क्योंकि आपके पास इल्म तो है पर उसे हरकत में लाना जरूरी है क्या मैं आपको कुछ बताऊं, जो मेरा मानना है, कि ये लोगों के लिए एक धोका है, नेख खायशात, हम नेख खायशात के बतले धोके में रहते, मेरी खायशे में ये करूँ, मैं वो करूँ, मैं ऐसा करूँगी, कब, पता है कब, जब करना मुनाजिब लगेगा, आसान ल मतवाज़ होता है, ये इसी मौज़ू पे है, जो हवाओं का रुख देखता है, वो बोता नहीं, अगर आप हालात को, सही होने तक का इंतजार करते रहेंगे, ताकि आपका कुछ खर्च ना हो, ये गैर मुनाजिम ना हो, ये ज्यादा सक्त ना हो, ये नुक्सान देना हो, तब आप खुदा की मन्शा पूरी नहीं कर पाएंगे, खुदा आपको नामुम्किन करने का हुक्म क्यों देता है, इसलिए कि, वो चाहता है हम पूरी इमान में ये करें, और इमान, इमान चाहता है आप तब कदम उठाएं, जब आसानिया, तरकार नहीं, टाल मटोल करना ये जान करके, ये सही है पर उसे नहीं करना, यूहना तेरा पर चलिए, क्या आपने वोर गया जब मैंने टाल मटोल कहा तो सब करा उठे, मेरे ख्याल में हम लोग अपने आप में भी और जिन्दगी में भी खुशी महसूस करते, अगर हम हरकत में रहने वाले लोग होते ब हाँ मैं जानती हूँ मुझे उठकर वह साफ कहरना है, ऐसा है मैं ये कल करूंगी, हमें खुद के बार में बुरा महसूस होता है, मुझे पता है मेरा ऐसा भी वक्त चलता है, जब मैं अपनी कुरसी पर बैठे बैठे अबादत और मुटाला करती हूँ, मैं कॉफी पीती हूँ, कलम किताबे हाथ में होती है, मेरा कुता मेरी कुरसी पर बैठा होता है, मेरे पास एक साथ पाउंड वजनी सफेद कुत्तिय है जो मेरे पास बैठ जाती है और तब अचानक बाइबल पढ़ने लगती हूं तो ख्याल आता है मेरा चश्मा नहीं है डेव कुछ नहीं मैं उठ नहीं सकती तो ऐसा है कि अगर में हाथ बढ़ा कर अपना सेल फोन उठा लेती हूं पर मैं उठ नहीं सकती तो ऐसा करने के कोशिश में मैं अपनी कॉफी गिरा देती हूं कभी-कभी मैं बहुत ज़्यादा घंद पहला देती हूँ क्योंकि मैंने उठकर अपना चश्मा खुद नहीं लिया और मैं उठना नहीं चाहती थी आप बनिये मत जैसे आप जानते नहीं मैं क्या बात कर रही हूँ असल में जो मैं बता रही हूँ आप समझते हैं क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ जब आपको अपना सामान घर में लाने के लिए तीन चक्कर लगाने में आसकत आई थी तब आप उसे गिरा देते हैं सेडियों पर ठोकर खाते हैं खफा हो जाते हैं उसे लाट मार देते हैं इसके जड़ उस रवाइए में है जहां आप जरा सी जहमत सहन नहीं कर सकते अमरिका की अवरीन तरीन कुर्सी का नाम है लेजी बॉई ना की वर्कर बॉई आहां लेजी बॉई ना की वर्कर बॉई आमें युहन्ना तेरा जबरदस्त बाब है इसमें येशु अपने शागिर्दों के पाउं धोते हैं इसमें कितने ही बहतरीन सबक हैं पाउं धोने का रिष्टा खिदमत और लोगों की मदद करने से हैं पत्रस बोले नहीं आप मेरे पाउं नहीं धो सकते और येशु बोले अगर मैं आपके पाउं नहीं धोंगा तो आप मुझ में शरीक नहीं होंगे एक तरीका जिसे हम एक दूसरे के साथ शरीक हो सकते हैं वो ये है कि हम एक दूसरे के लिए कुछ करने लगें चर्च में आकर किसी को देखकर हाथ इलाना शिरकत रखना नहीं होता मैंने हिलसॉंग में एक बात देखी जिसना मुझे बहुत मतासर किया था जब पहली पहली बार चर्च में जो लोगों के एक दूसरे के साथ तालुकात हैं उसके बारे में उसने बताया था आपने उन्हें ये कहते हुए सुना था उनके यहां जो मुझे अच्छा लगा वो बोले आप लोग मिलकर चर्च के तालुक से तो साथ रहना जानते हैं पर आप लोगों ने जिन्दकी के तालुक से साथ रहना नहीं सीखा है तो आपको जिन्दकी के तालुक से साथ रहना सीखना है जी जी ज्यादा से ज्यादा लोग अपने आपको अमरीका में सबसे अलग थलग कर रहे हैं मैं चर्च तो जाओंगा पर किसी मामने से जुड़ूंगा नहीं मैं किसी को जानना वाना नहीं चाहता तो उस तरह जी नहासान हो जाता है जी अगर आप रिष्टे रखा करेंगे तब आपको कुछ पेचीदा बातों से रूबरू होना पड़ेगा लेकिन अगर आपने रिष्टे नहीं बनाए तब आप अकेले रह जाएंगा हाली में अख़बार में एक बात छपी थी जो बताती है कि पिछले दो सालों के मुकाबले में 20 से 25 फीस्दी ज्यादा लोग ये महसूस करते हैं कि उनका कोई ऐसा नहीं जिन से वो अपने दिल की बात बात सकें जो साबित करता है कि हम ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा आप जानते हैं आपको दूसरों के मिसाल में पढ़कर अपने आपको रहा से नहीं भटकाना है पर हमें एक दूसरे की मदद करनी हैं हमें एक दूसरे के लिए मुनतसर रहना है वो एक क्या बड़ी वज़या है जो लोग चर्च से नाखुश होते हैं क्योंकि वो किसी के ल राना मझलिस में शरीख हुआ करती तकरीबन 20 साल तक हर बरस वो आती उसने बताया पिछले दो सालों से उसे उस में से कुछ नहीं मिला तब उसने दूआ मैं ये मांग लिया कि खुदवन जॉयस को क्या हो गया है उसने खुद मुझ से यह कहा वो बोली जॉयस को क्या हो ग तब खुदा ने जवाब दिया जॉइस को कुछ नहीं हो इस वज़ा से तुम्हें वहाँ से अब कुछ नहीं मिल रहा है कि तुम्हें एक लंबे अर्शे से लबरेज हो गई हो और जब तक तुम थोड़ी बहुत खाली नहीं हो जाती तो लोट के आने का कोई फाइदा नहीं आपको इस बात से तकलिव नहीं होगी अगर आप उस जणाना मजलिस में इस वाहिद मकसद को दिमाग में लेकर आएं मैं वहाँ जाओंगी और मैं एक बरकत बन कर रहूंगी मैं उन लोगों से बात करूँगी जो तन्हा से लगते हैं मैं उन लोगों के ताक में रहूँगी जो मुम्किन है वसायल खरीदने की हैसियत ना रखतो हूँ जिने किताबों के मजमूए या टेप्स की जरूरत है और वो मैं उन्हें खरीद कर दूँगी मैं कुछ गिफ्ट सेटिफिकेट्स जो वहां के होटलों में चलते हैं उन लोगों को पेश करूँगी जिनके पास उतने पैसे ना हो आप समझ नहीं सकते इस बात का अंदाजा नहीं लगा सकते आप कितने खुश होंगे अगर आप थोड़ी खलकी सोच इख्तियार करें कि किसी के लिए क्या नेकी कर सकते हैं अपने बारे में कुछ देर के लिए सोचना बंद कर दें तो फिर जब भी आप बेतुल मकसद में दाखिल होते हैं आप उर्जोशी से दाखिल होते हैं और आप में कुछ डालने के लिए खाली सी जगा मिलेगी तो येशू उन से बोले मैं आप लोगों को की मिर्साल दे दूँ मैं आपको जीने का तरीका दिखा दूँ और वो अपने घुटनों पर आगए अपना शानदार लिबास उन्होंने उतार दिया और नौकरों का अंगर अच्छा उठाया और मुझे बाइबल की ये बात करना चाहते हैं उसका उधा बढ़ा और खुद को जुकाता नहीं है ये बिल्कुल ठीक नहीं है ये बिल्कुल गलत है ये बाइबल कहती है खुदावन में खुद को पूर्जोर करो तो मैंने ऐसा करना सीखा है ठीक है तो वो इस तमाम चीज से गुजरता है और अब उनसे कहता है तुम्हें लोगों के साथ मिलना है पाउंध होने है लोगों की जिन्दगी से गंदगी निकालनी है अपना मरतबा जाना है सत्रवी आयत देखिए अगर तुम इन बातों को जानते हो और ये नहीं कह सकते कि नहीं जानते हो क्योंकि मैंने अभी अभी बताया अगर तुम इन बातों को जानते हो तब तुम मुबारक और खुश और हिरस करने के लायक हो बशर्ते तुम उन पर अमल करो इस ख्याल से नहीं कि कभी कबार करोगे अगर तुम जानते हो कि क्या सही अमल है पर उसे लेकर तुम ताल मटोल किया करते हो तब तुम उस शक्त से भी जबर्दस्त बयान है और सही बयान भी है अगर आप अंजान है तब तो आप एक अंजान होने की खुशी में जीते हैं कि पर जब आपको एक बार पता लग जाए क्या करना है और आप वह नहीं करते तब आप उसे अपने जमीर में महसूस करते हैं तो अमल करने वाला बनिये अगर आपको कुछ करने की जरूरत है तो उसे कीजिए अगर आप उस कोठरी को साफ करने के ख्याल से दो बरसों से जूज रहे हैं तो जाकर उस बद्बुदार चीज़ को निकाल फेकिए एक दिन लगा कर उस जगा को साफ कीजिए आमेन ठीक है टाल मटोल मैं उस पर बहुत कुछ कह सकती हूँ पर कहूंगी नहीं एक और बात जिसे लेकर आपको तयार रहना है और मैं उस पर तालिम नहीं दूँगी पर ये पांचवा नमबर एहम काना, गुनाह, आलूद, बेकार और गलीज बात है इफ़िस्यों पांच-चार कुछ बात हैं जो हम करते हैं वो बेवकूफाना होती हैं, कुट्यों और बिल्लियां बरस रहे हैं जाहिरे ये बात हैं गुनाह नहीं हैं लेकिन जब आप जरा वो सुनें जो हम अक्सर कहते हैं मुझे गुद गुदा के मारे डाल रहा है ये मुझे मारे डालता है मैं ऐसों को जानती हूँ जो जब जब पीछे को मुड़ते हूं ने कोई ना कोई चीज मारे डालती है हमें अपने लबजों में हिकमत लानी चाहिए जिन्दगी और मौत की तासिर जबान में होती है मैं चाहूंगी आप वाइस पांच पर एक मिनिट के लिए नजर डालें, मैं आपको अपनी जबान पर पाबंद होने के बारे में बताना चाहूंगी और मैं सोचती हूं कि ये देखना एहम होगा जिस वक्त हम लबजों की बात कर रहे हैं, वाइस पांच दो, बोलने में जल् जल्द बाजी से खुदा के, हुझर कुछ न कहे क्योंकि खुदा आसमान पर है और तू जमेन पर है, इसलिए तेरी बात है मुख्ते सारे जानते हैं, वो क्या कह रहा जल्द बाजी में? वादा ना करो, जल्द बाजी में ये ना कहो, आप क्या करने वाले हैं, जब तक रिक्वान की तर्कीब भेजूंगी मैं संजीदा हूँ हमें बड़ी समझ के बात बोलना चाहिए क्योंकि खुदा हमारे अलफास को एक मोहायदा मानता है उन दिनों का क्या हुआ जब आपको उन तमाम कानूनी मोहायदों की जरूरत नहीं पड़ती थी जब कोई कह देता मैं मैंने तुम्हें अपनी जबान दी है या फिर वो इस हाथ पर हाथ मिला लेते थे अब हमें ये सारे कानूनी का आगजाद पर दस्थखत करने पड़ते हैं जिनमें 50 सफों के एहद होते हैं ताकि आप उन पर दावा कर सकें जो आपना वादा पूरा नहीं करते हैं हमारे सम जवाब देना चाहिए अगर आप किसी से कहें आप उन से कहीं पर मिलेंगे तो आपको मिलना चाहिए हमें एक दूसरे के लिए काबिले भरोसा बनना चाहिए अब मैं आप से उस चीज़ पर बात करना चाहती हूँ जो मेरे लिए इस वास का जरूरी हिस्सा है मैं आप से ज पर तवज्जो कर मेरे फहम पर कान लगा ताकि तू तमीज को महफूज रखे और तेरे लब इल्म के निगेबान हो जानते हैं आजमाईश के वक्त कौन सा जवाब मुनाजिब होता है कि आप जानते हैं आजमाईश के वक्त क्या जवाब मुनाजिब होगा कौन जानता है आप इसके बारे में अच्छी तरह से जानते हैं जोर से सोचिए ये मुश्किल है या नहीं आजमाईश के वक्त यही मुनाजिब जवाब है नहीं क्योंकि बेगाना औरत की होटों से और शुरू में हम बात साफ कर देते हैं ये एक औरत ही का मसला नहीं है क्योंकि बेगाना औरत की होटों से शेहत तपकता है और उसका मुँ तेल से ज्यादा चिकना चौथी आयत मगर अगर आखिर में क्या हम नहीं बता रहे थे कि अंजाम कैसा हुता है पर उसका अंजाम नाग दौने की मानिन तल्क और दोधरी तलवार की मानिन तेज है उसके पाँ मौट की तरफ जाते हैं उसके कदम पाताल तक पहुंचते हैं पाताल जो मरे हुँओं का मकाम है सो उसे जिन्दगी का हमवार रास्ता नहीं मिलता उसकी राहें बेठीकाना है पर वो बेखबर है इसलिए एए मेरे बेटों मेरी सुनो और मेरी मुह की बातों से बरगश्टा ना हो उस औरत से अपनी रह दूर रख और उसके घर के दर्वाजे के पास भी मत फटक आजमाईश के हर मकाम से कनारा करो फिर दोहरा रही हूँ आजमाईश के हर मकाम से कनारा करो इसका मतलब है आप वो बरहेना वेब साइट नहीं देखेंगे क्योंकि आप तांग ज्ञांक करना पसंद करते हैं किसी को तो ये ऐलान करना था, इसलिए मैं दुनिया से ये कह रही हूँ, जाकर वो बरहेना, पॉर्णोसाइट्स में तांग जाक ना करें, क्योंकि वो शायतीन बैठे हैं, इस फिराक में कि वो आपको दबोच सके जब आप ऐसा कर रहे हैं, आपको खबर होने तक आप वहां बार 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 नजरे जमाएंगे, तब आपके बड़े संगीन मसायल खड़े हो जाएंगे, ये बात मैं आपको आज बता रही हूँ, आज कितने ही लोग को नौगरफी की लट का शिकार हो चुके, आप और बटन दबाते हैं और इससे पहले कि आपको समझें, आप गिलाजत में होते हैं, आपको होश्यारी बरत कर अपने कम्प्यूटर्स पर फिल्टर्स जैसे चीज़ें लगा लिनी चाहिए ताकि आप, आपके साथ ऐसा ना होने पाए, आप टेलिविजन एक चैनल से दूस दूसरे चैनल पर जाते हैं, आपके सामने अब ऐसी चीज़ें आ जाती हैं कि, हमारे घर में नहीं आती क्योंकि हमें उन पर रोक लगाना आ गया है, मुझे ये सब नहीं देखना है, मैं अपने आपको उसका हुलाम बनाने की शौकिन नहीं हूँ क्योंकि बाइबल कहती है आजमाईश के मकाम से कनारा कर लो, आज आपके घरों में रिसाले आते हैं, आज आपको कोई भी रिसाला ऐसा नहीं मिलेगा, एक अच्छा रिसाला भी जिसमें आप कहीं लोगों को बिलकुर मुक्त सर कपड़ों के बगार नहीं देखेंगे, अगर मैं रिसाला पलट रही हाई रे हाई मैं सच मुच उम्मीद करती हूँ कि जब मेरे शोहर रिसाले उलटते पलटते ना सिर्फ उम्मीद करती हूँ मैं जानती हूँ वो ऐसा नहीं करते यार जड़ा देखो तो शैतान ऐसी तमाम तस्वीरें लोगों के सामने रखता है और तब आप असलियत को देखकर उसमें खुश नहीं होते क्यों कि बहुत कम लोग रिसालों में नजर आने वाले लोगों की तरह होते हैं कई मर्द पॉर्णो वेबसाइट्स पर जाकर उन तमाम औरतों को देखते हैं और फिर घर जाकर अपने वाकरी में हसीन बीवी को देखते हैं जिससे उसकी पांच ओलादें पैदा हुई हैं और अब उसके जिसमें थोड़ी बहुत चर्बी या धिली खाल नजर आती है और अचानक वो उसे सराना छोड़ देते हैं क्योंकि वो हफता भर इंटरनेट पर रहने लगे हैं और नई नई लड़कियां देखने लगे हैं मैं एक लंबे अर्चे से ये कहना चाह रही थी मैं अपने बंदूप के गोली भरली चलाने के लिए तैयार हूँ मुझे तो बस वह सही लोग चाहिए थी मुझे आप से कुछ कहना है खुदा की प्यारी खातुन लूभाने के जरिये मत बनो क्या मैं एक सेकिंड के लिए आपकी मा बन जाओं खातुनो हाँ अपनी आम अक्ल काम में लाइए जब कभी आप स्कर्ट पहन कर कुर्सी पर बैठें माफ केजिए मगर लोगों के ये बात में बताना जरूरी है ऐसे मौके भी हैं जब हमें सामने बैठी ओरतों से ये कहना पड़ा और उन्हें चाद्रे मुहया करवानी पड़ी अगर आपका टॉप धिला है या नीचा है तब आपको इस तरह से ये ऐसे जुकना चाहिए तो ये आदित बन जाती है आपको ऐसा करना चाहिए आमें आपको ऐसा सकर्ट पहन कर काम पर नहीं जाना चाहिए जिसमें यहां तक चीरा हो ये तो स्टाइल है नहीं तुम खुदा की बंदी हो मैं माफी चाहूंगे मगर कुछ चीज़ें आपके हक में नहीं होगे आप चाहिए जो भी कर ले लुभाई जाने के हर मौके से कनारा कर लो आपको रोजाना दुबहर का खाना किसे शादी शुदा मर्द के साथ खाने की क्या जरूरत है आपको औरतों को चर्च में बंद दर्वाजों के पीछे सला मश्वरा देने की क्या जरूरत है आज के जमाने में क्या क्या हो रहा है और उन तूटे हुए खांदानों को देखकर मुझे बहुत दुख होता है कि बच्चों की क्या गत बन जाती है ये खुदा की मर्जी नहीं है अपनी अकल काम में लाइए कुछ हिकमत इस्तेमाल कीजिए समझ जाएए कि आखिर में आपका क्या अंजाम होने वाला है आखिर में एक बात कहने दीजिए जिससे आपकी शादी हुई या आप उसी के साथ गुजारा करना सीखने क्योंकि जो अगला होगा जो अगला होगा उसके भी अपने मसाइल होंगे मैं मानती हूँ एक बड़ी वज़ा जिसके तहट लोग खुश नहीं है कि वो किसी और के लिए कुछ नहीं किया करते हैं आपको अपना ख्याल अपने उपर से और अपनी जरूरतों के उपर से हटा कर किसी दूसरे के उपर लगाना चाहिए चाहिए आपके जिन्दगी में फिल वक्त जैसे भी हालात क्यों नहों ऐसा कोई है जो आप से बुरी गत में है हलांकि आपको लगता होगा कि आप अपनी मदद आप नहीं कर सकते अगर आप हाथ बढ़ा कर किसी की मदद करेंगे तब आप एक ऐसा बीज बोते हैं चाहिए खुदा आपके अपनी जिन्दगी में एक भरपुर फसल आए और आप इसका भरपुर लुथ उठा पाए आज हम आपको दो डिविडी पेश कर रहे हैं जो है विज्जम एंड ब्लेस्ट लाइव खुदा हमें एक मुबारक जिन्दगी देने का वादा करता है सब ठीक हो जाएगा पर जब आप सही फैसले इस जगह पर लेते हैं तब उस जगह पर पहुंचकर आपको अच्छे नतीजे हासिल होंगे हम जौन बीविर की भी एक किताब पेश कर रहे हैं अंड कवर शायद आप सोचेंगे इसका मतलब क्या है तो अच्छी बात ये है कि ये किताब पाकर आप itésल के जान सकते हैं मुम्किन है आप उस च्छटके नीचे ही नहीं है जिसे खुझाने आपकी जिन्दगी के लिए बरقरार किया है आप हेरां हो जाएँगे कि किस तरह के हिफाज़त आपके लिए मुहया है अगर आप उस च्छटके नीचे रहे हम आ आद रखिए कि आपको येशु में अपनी जिन्दगी का लुट्फ उठाना है.